हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 को factory सेटिंग में कैसे reset करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टार्ट पे राइट क्लिक कर देना है। राइट क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा रिकवरी, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख जाएगा Reset This PC. इसके आगे यहाँ पे आपको reset pc लिखा होगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं नीचे ऑप्शन मिलेगा remove everything, remove all your personal file, app and setting, यानी आपका जो भी सी ड्राइव के अंदर डाटा होगा वो डाटा आप जरूर कॉपी करके कहीं और रख लीजिएगा, जो भी आपका काम का डाटा होगा, क्योंकि ये सारा डाटा को भी delete कर जाएगा। यानी सी ड्राइव के अंदर जो भी डाटा होगा उन सभी को delete कर देगा, चाहे आपको डाउनलोड फोल्डर में हो, चाहे my computer में हो या सी ड्राइव के अंदर हो, कहीं पे भी होगा उसको delete कर देगा। यदि आपका data D drive, E drive कहीं और होगा वो डाटा सेव रहेगा, उसको कुछ नहीं करेगा, केवल सी ड्राइव का डाटा को ये delete करेगा। इसके अंदर जो भी ऐप होगा, जो भी सेटिंग होगा, सबको reset कर देगा। अब आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल जाएगा। आपको क्या करना है, यहाँ पे लोकल रीइंस्टॉल, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ सेकंड वेट करना है। कुछ सेकंड वेट करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे क्या क्या reset करेगा, यहाँ पे सारा डिटेल दिया हुआ है, सभी को reset कर देगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे reset दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये reset होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पे आपको वेट करना पड़ेगा, यहाँ पे कुछ टाइम लगेगा। कुछ टाइम के बाद ये reset हो जाएगा। बिल्कुल आप जैसे फ्रेश क्लीन इंस्टॉलेशन करते हैं विंडो 11 का, वैसे यहाँ पे इंस्टॉल होगा। चलिए अभी हम यहाँ पे वेट करते हैं, जहाँ पे भी कुछ करने की जरूरत पड़ेगा वहाँ पे मैं आपको बता दूंगा।
इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ से अपना कंट्री सेलेक्ट कर लीजिएगा, यानी रीजन सेलेक्ट कर लीजिएगा। आप जहाँ से भी है यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं इंडिया से हूँ तो यहाँ पे मैं इंडिया सेलेक्ट करूँगा। चलिए मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। आप जिस भी कंट्री से होंगे आप अपने हिसाब से यहाँ पे कंट्री सेलेक्ट कर लीजिएगा। चलिए मैं यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट कर लिया। आप अपने हिसाब से जो भी कंट्री है वो कंट्री सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करने के बाद यह विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे कीबोर्ड का इनपुट मेथड सेलेक्ट कर सकते हैं। जो भी लैंग्वेज सेट करना है वो लैंग्वेज यहाँ पे आप सेट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सेकंड कीबोर्ड लेआउट के लिए बोलेगा। यदि आप इसको भी सेट करना चाहते हो तो यहाँ से सेट कर सकते हैं, या नहीं तो आप इसको स्किप करना चाहते हो तो स्किप कर सकते हैं। बाद में भी आप इसको सेट कर सकते हैं। चलिए मैं अभी इसको यहाँ पे स्किप करता हूँ। इसके बाद यह विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे एक्सेप्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद ये विंडो आ जाएगा। अब आप यहाँ पे पीसी का नाम रख लीजिएगा। जो भी आप पीसी का नाम रखना चाहते हैं यहाँ पे आप पीसी का नाम रख लीजिएगा, अपने हिसाब से यहाँ पे नाम रख लीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है।
अब आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेगा, एक पर्सनल यूज़ के लिए, एक वर्क या स्कूल के लिए। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं अपने केस में पर्सनल यूज़ के लिए कर रहा हूँ, इसलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको साइन इन के लिए बोलेगा। यदि आप माइक्रोसॉफ्ट के थ्रू यहाँ पे साइन इन करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट यहाँ पे डाल दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट कीजिएगा, उसका पासवर्ड डाल के यहाँ पे आप साइन इन कर सकते हैं। यदि आप माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट से यहाँ पे साइन इन नहीं करना चाहते, आप लोकल अकाउंट से साइन इन करना चाहते तो आपको क्या करना है, यहाँ पे साइन इन ऑप्शन दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे ऑफलाइन अकाउंट दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यह विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे स्किप नाउ पे क्लिक कर देना है। स्किप नाउ पे क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे नाम रख लीजिएगा, जो भी आप नाम रखना चाहते हैं यहाँ पे आप टाइप कर लीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यदि आप पासवर्ड रखना चाहते हैं तो यहाँ पे आप पासवर्ड टाइप कर लीजिएगा। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब यदि आप इसको ऑफ करना चाहते हैं तो यहाँ से आप ऑफ भी कर सकते हैं। इसको आप यहाँ से ऑफ कर देंगे वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। यदि आप ऑन रखना चाहते हैं तो इसको आप वैसे ही रहने दीजिएगा। मैं अपने केस में इसको ऑफ करूंगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे एक्सेप्ट पे क्लिक कर देना है।
इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। आप देख रहे हैं ये क्लीन इंस्टॉलेशन हो चुका है, यानी ये reset हो चुका है, सारा कुछ reset हो जाएगा। जैसे आप फ्रेश विंडो इंस्टॉल करते हैं उस तरह से यहाँ पे आपको आ जाएगा। इसके अंदर अभी कोई भी सॉफ्टवेयर नहीं होगा, कोई भी ड्राइवर नहीं होगा। तो आपको क्या करना है, जो भी आप ड्राइवर इंस्टॉल करना चाहते हो वो ड्राइवर इंस्टॉल कर लीजिएगा। जो भी आप सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना चाहते हो उस सॉफ्टवेयर को आप यहाँ पे इंस्टॉल कर लीजिएगा। उसके बाद इसको आप यूज कर सकते हैं। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.